नमस्कार, मैं हूं रेनू भाटिया, News hub bharat में आपका स्वागत है।
सत्ता की हनक में उर्सला अस्पताल के डॉक्टर से गाली गलौज करने वाले फिल्म विकास परिषद के चेयरमैन राजू श्रीवास्तव के पीआरओ गर्वित नारंग और उसके साथी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। डॉक्टर सपन गुप्ता ने दर्ज कराया मुकदमा। सरकारी कार्य में बाधा और धमकाने की धाराओं में दर्ज हुआ मामला। एक महिला के इलाज के मामले में गर्वित और उसके साथी पहुंचे थे अस्पताल। इलाज को लेकर लापरवाही का आरोप लगाकर काटा था हंगामा। डॉक्टर से गाली गलौज का वीडियो सोशल मीडिया में हुआ था वायरल। पुलिस की मौजूदगी में डॉक्टर से हुई थी जमकर अभद्रता। कोतवाली थाना क्षेत्र के उर्सला अस्पताल का मामला।
मैं डॉक्टर सपन गुप्ता। मामला 15 अक्टूबर का है, जब मैं यहाँ पे ड्यूटी पे था उर्सला इमरजेंसी में, और हमारे सीएमएस साहब ने मुझे फ़ोन किया कि एक पेशेंट जो है यहाँ पे भर्ती करना है। तो वो ओटी के बाहर जो है वहाँ पे डॉक्टर साहब थे, तो मैं वहाँ पे जब गया तो मैंने देखा वहाँ करीब 150-200 लोग को लेके वहाँ पे लोग धरने पे बैठे थे। मुख्यतः उसमें जो है गर्वित नारंग जी जो है डॉक्टर साहब से बात कर रहे थे। तो डॉक्टर साहब ने ये कहा कि भाई जो भी गलत जिसने किया है उनके खिलाफ यथोचित कार्रवाई की जाएगी और ये मरीज जो है डॉक्टर साहब मरीज भर्ती करेंगे। तो उन्होंने कहा कौन भर्ती करेगा, तो बोले डॉक्टर सपन गुप्ता भर्ती करेंगे। तो जब मैंने मुझसे वो मुखातिब हुए तो बोले अच्छा तुम ही डॉक्टर सपन गुप्ता हो जो 2 साल पहले ये कह रहे थे कि राजू श्रीवास्तव मंत्री कब बन गए। तो मैंने कहा हाँ मैं ही सपन गुप्ता हूँ। और मैंने जो है चूँकि राजू जी हमारे पारिवारिक मित्र हैं और मुझे इस बात का इल्म नहीं था, तो मैंने उससे पूछा, और ये नहीं थे, प्रभात नाम का एक लड़का था, ठीक है। तो इस बात को लेके इन्होंने 2 साल पुरानी बात को लेके मेरे से पूछा। तो मैंने जब कहा तो बोले हमको याद है। तो मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है आपको याद है। तो इसी बात को लेके ये जो है गाली गलौज करने लगे कि मैं अधिवक्ता हूँ, अधिवक्ता कैसे बात करता है और ये है वो दुनियादारी।
क्या अधिवक्ता है ये?
उन्होंने माँ बहन की, नहीं ये अधिवक्ता नहीं है। मैंने चूंकि अधिवक्ताओं के
और राजू श्रीवास्तव के पीआरओ हैं क्या?
राजू श्रीवास्तव जी को मैंने रात में ही राजू भैया को फ़ोन किया और उनको जब सब बात से अवगत कराया तो बड़े वो बेचारे व्यथित हुए। उन्होंने जो है हमसे कहा कि डॉक्टर साहब इस तरह का हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, ऐसे लोग जो हमारे पार्टी को छवि खराब कर रहे हैं। तो मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं भैया, उनको भेज दीजिए और यथोचित हमारे अस्पताल में आके हमारे सीएमएस डायरेक्टर और डॉक्टर के सामने माफ़ी मांग लें। पिछले 10 दिन से ये पूरे शहर से हमको जो है धमकी वाले फ़ोन करवा रहे थे और जो है हमारे पास इन्होंने आने की जहमत नहीं उठाई। उसके बाद जब मैं आजिज़ हो गया, मुझे चूँकि जान माल का अपने खतरा लग रहा था, मैंने फिर उठा के इनको कल जो है तहरीर दे के इनके ऊपर मुकदमा कायम कराया है। और उसके बाद जो है पूरे शहर से दबाव मेरे पास आ रहा है कि आप कंप्रोमाइज़ कर लीजिए। तो मैं सिर्फ आपके माध्यम से मैं पूछना चाहता हूँ शासन से, प्रशासन से और सरकार से कि जो डॉक्टर अपने जीवन काल को सब भूल के, जीवन मृत्यु को भूल के एक महीने से नहीं बल्कि पिछले 8 महीने से जान दिए पड़े हैं, और इसके लिए हमारे जो प्रधानमंत्री जी और हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि डॉक्टरों का सम्मान करिए और ये करिए, तो इस तरह से सम्मान होगा कि हम डॉक्टरों की कापी अब ये सड़क वाले रिक्शे छाप लोग जांचेंगे क्या? मैं पूछना चाहता हूँ आप लोगों से विनम्रता से कि ये हमारा समाज इसी तरह उगाही की जाएगी डॉक्टरों से, इसी तरह से डॉक्टरों का अपमान किया जाएगा। आपसे मैं चाहता हूँ कि इस व्यक्ति के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करके समाज में एक नज़ीर पेश की जाए ताकि आगे चल के ये एक सब लोगों के लिए सबक बने।
16 अक्टूबर की घटना है। डॉक्टर सपन गुप्ता उर्सला हॉस्पिटल में उस समय सरकारी ड्यूटी पर थे, तो उनके द्वारा ये आरोप लगाया गया है कि जब वो सरकारी ड्यूटी पर थे तो उस दौरान गर्वित नारंग जो अभियुक्त है और अपने कुछ साथियों के साथ वहाँ पर आया और इनके साथ बदतमीजी की और साथ साथ सरकारी कार्यों में बाधा डालने का भी प्रयास किया गया है। तो मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इस संदर्भ में आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
तो धाराएं कौन कौन सी लगाई गई?
इस संदर्भ में IPC 353, 504 और 506 की धाराएं के अंतर्गत मुकदमा दर्ज किया गया है।
तो इसमें क्या अपोजिट साइड की भी तहरीर आई है, उधर से भी कुछ हुआ है?
नहीं, अभी तक तो ऐसी कोई तहरीर नहीं आई है।
इसमें क्या उसको बुलाया जाएगा थाने?
जो भी विधिक कार्रवाई होगी उसको कार्रवाई की जाएगी।
Bureau report, news hub Bharat.
देश विदेश की सबसे बड़ी और अहम खबरें देखने के लिए हमारे चैनल News hub Bharat को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं।